नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vishwamitra Online Education में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं सामान्य भूगोल के अंतर्गत वायव फोटोग्राफ या एरियल फोटोग्राफी के प्रकार, ज्यामिति, ऊर्ध्वाधर वायु फोटोग्राफ आदि से संबंधित डिटेल और एमसीक्यूज। तो यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को भी क्लिक करें ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वायव फोटोग्राफ। वायव फोटोग्राफ का अर्थ एवं परिभाषा। वायुयान में लगे कैमरों द्वारा लिए गए फोटोग्राफ वायव फोटोग्राफ कहलाते हैं। ऐसे फोटोग्राफ जो वायुयान में लगे कैमरों द्वारा या हवा से लिए जाते हैं उसे वायव फोटोग्राफ कहते हैं। वायव फोटोग्राफ खींचने के प्रकार। वायव फोटोग्राफ वायुयान या हेलीकॉप्टर में लगे परिशुद्ध कैमरों के द्वारा लिए जाते हैं। इस तरह से प्राप्त किए गए फोटोग्राफ स्थलाकृतियाँ, मानचित्रों को बनाने तथा लक्ष्यों की व्याख्या करने के लिए उपयोगी होते हैं। वायव फोटो जो होते हैं वो वायुयान या हेलीकॉप्टर में लगे परिशुद्ध कैमरों के द्वारा लिए जाते हैं और इस तरह के से प्राप्त किए गए फोटोग्राफ स्थलाकृतियों, मानचित्रों को बनाने तथा लक्ष्यों को की व्याख्या करने के लिए उपयोगी होते हैं। वायव फोटो के प्रकार। वायव फोटो का वर्गीकरण कैमरा अक्ष, मापनी, व्यापक क्षेत्र के कोणीय विस्तार एवं इनके उपयोग और प्रयोग फ्रंट लाइन तल में लाई गई फिल्म के आधार पर किया जाता है। वायव फोटो का वर्गीकरण जो है वो कैमरा अक्ष, मापनी, व्यापक क्षेत्र के कोणीय विस्तार एवं इनके उपयोग तथा प्रयोग तल में लाई गई फिल्म के आधार पर किया जाता है। कैमरे अक्ष की स्थिति के आधार पर वायव फोटो निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। कैमरे के जो अक्ष हैं उसकी स्थिति के आधार पर वायव फोटो निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं: ऊर्ध्वाधर फोटोग्राफ, अल्पतिर्यक फोटोग्राफ और अति तिर्यक फोटोग्राफ। तो पहला जो है ऊर्ध्वाधर फोटोग्राफ, उसे हम देखते हैं। जब फोटो की सतह को धरातलीय सतह के समांतर रखा जाता है, जब फोटो की सतह को धरातलीय सतह के समांतर रखा जाता है तब दोनों अक्ष धरातलीय जल तथा फोटो तल एक दूसरे से मिल जाते हैं। जब फोटो की सतह को धरातलीय सतह के समांतर रखा जाता है तब दोनों अक्ष धरातलीय जल तथा फोटो तल एक दूसरे से मिल जाते हैं। इस आवर्त क्षेत्र प्रकार से प्राप्त फोटो को ऊर्ध्वाधर वायव फोटो कहते हैं। अल्पतिर्यक फोटोग्राफ। ऊर्ध्वाधर अक्ष से कैमरा अक्ष में 15 से 30 डिग्री के अभिकल्पित विचलन के साथ लिए गए फोटो अल्पतिर्यक फोटोग्राफ कहलाते हैं। इस प्रकार के फोटोग्राफ प्रारंभिक सर्वेक्षण में उपयोगी होते हैं।
अल्प तिर्यक फोटोग्राफ। ऊर्ध्वाधर अक्ष से कैमरा अक्ष में 15 से 30 डिग्री के अभिकल्पित विचलन के साथ लिए गए वायव फोटो को अल्प तिर्यक फोटोग्राफ कहते हैं। इस प्रकार के फोटोग्राफ प्रारंभिक सर्वेक्षण में उपयोगी होते हैं। तीसरा है अति तिर्यक फोटोग्राफ। ऊर्ध्वाधर अक्ष से कैमरे की धुरी को लगभग 60 डिग्री झुकाने पर एक तिर्यक फोटोग्राफ प्राप्त होता है। इस प्रकार के फोटोग्राफ भी प्रारंभिक सर्वेक्षण में प्रयोग किए जाते हैं। तो अल्प तिर्यक फोटोग्राफ और अति तिर्यक फोटोग्राफ जो हैं वो प्रारंभिक सर्वेक्षण में अधिक उपयोगी होते हैं। मापनी के आधार पर वायव फोटो के प्रकार। मापने के आधार पर जो वायव फोटो के प्रकार हैं वो हैं वृहत मापनी फोटोग्राफ, मध्य मापनी फोटोग्राफ और लघु मापनी फोटोग्राफ। तो मापन के आधार पर वायव फोटो निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं: वृहद मापनी फोटोग्राफ, मध्य मध्यम मापनी फोटोग्राफ और लघु मापनी फोटोग्राफ। वृहद मापनी वायव फोटोग्राफ की मापनी एक अनुपात पंद्रह हजार तथा इससे अधिक होती है। वृहद मापनी जो होती है वायव फोटोग्राफ की मापनी एक अनुपात पंद्रह हजार तक तथा इससे अधिक होती है। मध्यम मापक वायव फोटोग्राफ जो है वो एक अनुपात पंद्रह हजार से एक अनुपात तीस हजार के मध्य होती है। और लघु मापनी फोटोग्राफ जो है उसमें लघु मापक वायव फोटोग्राफ एक अनुपात तीस अनुपात पर बने होते हैं। प्रथम वायव फोटोग्राफ। प्रथम वायव फोटोग्राफ कहाँ लिया गया था और किस प्रकार लिया गया था उसके बारे में हम देख लेते हैं। प्रथम वायव फोटो जो है वो अट्ठारह सौ अट्ठावन में फ्रांस के एक गुब्बारे द्वारा लिया गया था। प्रथम वायव फोटोग्राफ जो है वो वायु से वायु में जाकर एक गुब्बारे के द्वारा अट्ठारह सौ अट्ठावन में फ्रांस में लिया गया था। वायव फोटो खींचने के लिए वायुयान का प्रयोग पहली बार 1909 में इटली के एक नगर का फोटो खींचने के लिए किया गया था। पहला वायव फोटोग्राफ अट्ठारह सौ अट्ठावन में फ्रांस में एक गुब्बारे से लिया गया था और वायुयान का पहली बार प्रयोग इस प्रकार के फोटो को लेने के लिए 1909 में इटली में किया गया था। नत फोटोग्राफ। नत फोटोग्राफ क्या होता है इसे हम देखते हैं। ऊर्ध्वाधर अक्ष से प्रकाशी अक्ष में तीन डिग्री से अधिक विचलन वाले फोटोग्राफ को नत फोटोग्राफ कहा जाता है। ऊर्ध्वाधर अक्ष से प्रकाशी अक्ष में तीन डिग्री से अधिक विचलन वाले फोटोग्राफ को नत फोटोग्राफ कहा जाता है। आर्थोफोटो। आर्थोफोटो क्या होता है? तो वायव फोटो से मानचित्र बनाने के पूर्व संदर्श दृश्य से समतल मिति दृश्य में परिवर्तन आवश्यक होता है। इस तरह से रूपांतरण चित्रों को आर्थोफोटो कहा जाता है। वायव फोटो में मानचित्र बनाने के पूर्व संदर्श दृश्य से समतलीय दृश्य में परिवर्तन आवश्यक होता है। इस तरह के रूपांतरित चित्रों को आर्थोफोटो कहा जाता है। फोटोग्राम मिति। फोटोग्राम मिति क्या होती है हम ये देख लेते हैं।
यह वायव फोटो द्वारा विश्वसनीय मापन का विज्ञान एवं तकनीक है। फोटोग्राम मिति जो है वो वायव फोटो द्वारा विश्वसनीय मापन का विज्ञान एवं तकनीक है। फोटोग्राम मिति के सिद्धांत ही वायव फोटो की परिशुद्धता, लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई की माप प्रदान करते हैं। फोटोग्राम मिति के द्वारा ही वायव फोटो की परिशुद्धता, लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई की माप प्रदान करते हैं। यह तकनीक स्थलाकृतियों, मानचित्रों को तैयार करने और उनको अद्यतन बनाने में उपयोगी होती है। फोटोग्राम मिति जो है वह तकनीक स्थलाकृति मानचित्रों को तैयार करने और उनको अद्यतन बनाने में उपयोगी होती है। अगला है उच्च कोण तिर्यक। उच्च कोण तिर्यक क्या होता है? तो उच्च कोण तिर्यक फोटोचित्र की मुख्य पहचान यह है कि इसमें विवरण पार्श्व दृश्यों के साथ साथ क्षैतिज में भी दिखाया जाता है। इसके विपरीत जिन फोटोग्राफ में क्षैतिज विवरण दिखलाई नहीं देता उन्हें अल्पकोण तिर्यक फोटोग्राफ कहते हैं। ऐसे तिर्यक फोटो कोण फोटोग्राफ जो कि फोटो चित्र की मुख्य पहचान है और इनमें विवरण पश्चिम दृश्यों के साथ साथ क्षैतिज भी दिखाई देता है, उच्च कोण तिर्यक फोटोग्राफ कहलाते हैं। इसके विपरीत अल्पकोण तिर्यक फोटोग्राफ होते हैं जिनमें विपरीत फोटो चित्रों में क्षैतिज विवरण दिखलाई नहीं देती। ट्रिमेट्रोगन फोटोचित्र। ट्रिमेट्रोगन पद्धति में वस्तुतः तीन कैमरे एक साथ कार्य करते हैं। एक कैमरा ऊर्ध्वाधर फोटोचित्र खींचता है तथा इधर उधर के कैमरे क्षितिज तर्क के तिर्यक फोटो चित्र खींचते हैं। इस प्रकार ट्रिमेट्रोगन पद्धति में दाईं क्षितिज से बाईं क्षितिज तक का समस्त क्षेत्र अंकित हो जाता है। ट्रिमेट्रोगन फोटो चित्र जो होता है इसमें तीन कैमरे होते हैं। एक कैमरा ऊर्ध्वाधर फोटो चित्र खींचता है जबकि दो अन्य कैमरे इधर इधर उधर से कैमरे क्षितिज तक के तिर्यक वायु फोटो चित्र खींचते हैं। इस पद्धति में दाईं क्षितिज से बाईं क्षितिज तक का समस्त क्षेत्र अंकित हो जाता है। अभिसारी फोटोचित्र। अभिसारी पद्धति से फोटोचित्र खींचने के लिए वायुयान में दो कैमरों का प्रयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन भी आ सकता है कि अभिसारी फोटोचित्र में कितने कैमरों का प्रयोग किया जाता है, तो दो कैमरों का प्रयोग किया जाता है वायुयान में। एक ही क्षेत्र के दो अलग अलग तिर्यक फोटोचित्र खींचते हैं। इस पद्धति में एक ही क्षेत्र के दो अलग अलग तिर्यक फोटो फोटोचित्र खींचते हैं। फोटोग्राफी में किसी क्षेत्र के एक ही समय में अलग अलग कैमरों के द्वारा लिए गए दो फोटो चित्र प्राप्त हो जाते हैं। यह विधि कहलाती है अभिसारी फोटो चित्र।
फोटो मोज़ेक प्रायः किसी एक वायु फोटो चित्र में धरातल के कुछ केवल कुछ ही भाग का चित्र अंकित होता है। अतः किसी क्षेत्र बड़े क्षेत्र जैसे समस्त भाग को एक ही चित्र में देखने के लिए उस क्षेत्र के समस्त फोट वायु फोटो चित्रों को परस्पर सही सही मिलाकर चिपका देते हैं। यह समूह फोटो चित्र वायु फोटो चित्र या फोटो मोज़ेक कहलाता है। तो फोटो मोज़ेक जो है वह ऐसा होता है कि किसी भाग के छोटे छोटे चित्र खींच लेते हैं, फिर उन्हें चिपका कर एक फोटो चित्र बना दिया जाता है। प्रायः किसी एक वायु फोटो चित्र में धरातल के केवल कुछ ही भाग का चित्र अंकित हो पाता है। अतः किसी बड़े क्षेत्र जैसे समस्त भू भाग को एक ही चित्र में देखने के लिए उस क्षेत्र के समस्त वायु फोटो चित्रों को परस्पर सही सही मिलाकर चिपका देते हैं। इस प्रकार समूह फोटो चित्र या वायु फोटो चित्र या का फोटो मोज़ेक कहलाता है। प्रतिबिंब निर्वचन। प्रतिबिंब निर्वचन का अर्थ है फोटोग्राम मिति द्वारा प्राप्त चित्र का अध्ययन एवं व्याख्या करना, अर्थात वह वस्तुओं के स्वरूप को पहचानने तथा उनके सापेक्षिक महत्व से संबंधित निर्णय लेने की प्रक्रिया है। इसका उपयोग किसी क्षेत्र के वायव फोटो या सुदूर संवेदन चित्र के द्वारा भौगोलिक जानकारी और उनकी व्याख्या करने के लिए किया जाता है। प्रतिबिंब निर्वचन जो है उसमें निर्वचन का अर्थ है फोटोग्राम मिति द्वारा प्राप्त चित्र का अध्ययन एवं व्याख्या करना, अर्थात यह वस्तुओं के स्वरूप को पहचानने तथा उनके सापेक्षिक महत्व के से संबंधित निर्णय लेने की प्रक्रिया है। इसका उपयोग जो है वह किसी क्षेत्र में वायव फोटो या सुदूर संवेदन चित्र के द्वारा भौगोलिक जानकारी का या उनकी व्याख्या करने के लिए किया जाता है। किसी क्षेत्र की स्थलाकृतियों, वनस्पतियों, भूमि उपयोग, मिट्टी का प्रकार तथा अन्य भौतिक एवं सांस्कृतिक तत्वों का सटीक अध्ययन द्वारा संसाधन प्रबंधन एवं नियोजन के लिए प्रतिबिंब निर्वचन अत्यंत उपयोगी होती है। वायु फोटो चित्र के गुण। तो वायु फोटो चित्र के गुण जो हैं वो देख लेते हैं। वायु फोटो चित्र किसी क्षेत्र की भौतिक व सांस्कृतिक दृश्यभूमियों के संबंध में अपेक्षाकृत अधिक अभिनव सूचनाएं उपलब्ध कराता है। वायु फोटो चित्र जो है किसी क्षेत्र की भौतिक व सांस्कृतिक दृश्यभूमियों के संबंध में अपेक्षाकृत अधिक अभिनव सूचियाँ सूचनाएं उपलब्ध कराता है। किसी क्षेत्र का नवीन से नवीन स्थलाकृतियाँ मानचित्र भी प्रायः उस क्षेत्र के वायु फोटोग्राफ की तुलना में पुराना होता है। अतः नवीन सूचना प्राप्त करने के लिए वायु फोटोग्राफ चित्रों का प्रयोग किया जाता है। प्रचलित मापनियों पर बनाए गए किसी भी स्थलाकृतियों के मानचित्र में धरातल के सभी छोटे बड़े विवरणों को एक साथ प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। इसके विपरीत वायु फोटो चित्र में धरातल के छोटे से छोटे विवरण भी अंकित हो जाते हैं। अधिक अभिनव सूचना या नवीन सूचना प्राप्त करने के लिए वायु फोटो चित्रों का प्रयोग अधिक किया जाता है।
स्थलाकृत मानचित्रों में वृक्षों, भवनों, खंभों तथा चिमनियों आदि की ऊंचाइयाँ अंकित नहीं होती हैं, जबकि वायु फोटोचित्रों में किसी विवरण ऊंचाई उस विवरण की परछाई से ज्ञात की जा सकती है। स्थलाकृत मानचित्र जो होते हैं उनमें वृक्षों, भवनों, खंभों तथा चिमनियों की ऊंचाई अंकित नहीं होती, जबकि वायु फोटोचित्र में किसी भी विवरण की ऊंचाई ज्ञात की जा सकती है। सर्वेक्षण उपक्रमों से दुर्गम क्षेत्रों का मानचित्रण करने में बहुत कठिनाई होती है, परंतु हवाई फोटोग्राफी से यह कार्य बहुत ही सरल हो जाता है। दुर्गम क्षेत्रों के संदर्भ में सूचना प्राप्त करने के लिए वायु फोटोग्राफ का प्रयोग किया जाता है। अब जब वायु फोटोग्राफ में गुण हैं तो उसके कुछ दोष भी होंगे, तो अब हम उसके दोष देख लेते हैं कि उससे क्या-क्या नुकसान होते हैं। तो मापने की असंगतता, मानचित्र में मापनी सर्वत्र एक समान होती है, इसलिए मानचित्र की निर्धारित सीमाओं के भीतर प्रत्येक भाग में मापनी के द्वारा किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी को सही सही मापा जा सकता है, जबकि वायु फोटोचित्रों में धरातल की ऊंचाई के अंतरों तथा कम कैमरों व वायुयान के झुकाव से उत्पन्न स्थिति संबंधी त्रुटियों के फलस्वरूप मापनी में असंगतता आ जाती है। अर्थात वायु फोटोचित्रों में एक भाग में मापनी दूसरे भाग की मापनी से भिन्न हो जाती है। दूसरा है इसका व्याख्या की कठिनाई, यह भी इसमें प्रॉब्लम आती है। वायु फोटोचित्र में धरातल के विवरणों को एक असमान दृश्य बिंदु से देखा जाता है, अतः उनकी सही सही व्याख्या करने के लिए अभ्यास व अनुभव की आवश्यकता होती है। वायु फोटोचित्रों के गुण दोष का अध्ययन करने पर हम इसे निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि मानचित्र धरातल का स्पष्ट एवं करीबी करीब शुद्ध किंतु पुराना चित्र होता है, जबकि वायु फोटोचित्र धरातल का विवरणों से परिपूर्ण ऐसा अभिनव चित्र प्रस्तुत करता है जिसे पढ़ने में विशेष सावधानी, अभ्यास या अनुभव की आवश्यकता होती है। वायु फोटोचित्र में कुछ विसंगतियां निहित होती हैं, अतः इन दोनों विधियों को एक साथ प्रयोग करना लाभप्रद होता है। तो ये थी हमारे वायु फोटोग्राफ के बारे में डिटेल। अब हम कुछ इसके संबंधित mcq देख लेते हैं। गुब्बारे, वायुयान तथा अन्य किसी आकाशीय प्लेटफॉर्म के माध्यम से जो चित्र प्राप्त किए जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? वायु फोटोचित्र, एरियल फोटोग्राफी, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जो आंसर है वो है उपरोक्त दोनों। वायु फोटोचित्र, एरियल फोटोग्राफी दोनों ही से कहा जाता है। निम्नलिखित में से किन वायु फोटो में क्षैतिज तल प्रतीत होता है? ऊर्ध्वाधर, लगभग ऊर्ध्वाधर, अल्पतिर्यक या अतितिर्यक। तो वायु फोटो में क्षैतिज तल प्रतीत होता है अतितिर्यक के द्वारा। इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, अतितिर्यक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वायु फोटो में अधोबिंदु एवं प्रधान बिंदु एक दूसरे से मिल जाते हैं? ऊर्ध्वाधर, लगभग ऊर्ध्वाधर, अल्पतिर्यक या अतितिर्यक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऊर्ध्वाधर।
अगला क्वेश्चन है, वायव फोटो निम्नलिखित प्रक्षेपों में से किसका एक प्रकार है? समांतर, लंबकोणी, केंद्रक या इनमें से कोई नहीं। तो वायव फोटो निम्नलिखित प्रक्षेपों में से जिसका प्रकार है वो है केंद्रक का। यह एक केंद्रक का प्रकार होता है। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी, केंद्रक। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और साथ ही अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।